Hello and welcome back to my channel Blossoms with Richa. और आज बसंत पंचमी है तो happy Basant Panchami to all my friends and viewers. तो सती माँ की कृपा जैसे हमारे ऊपर बनी रही है, भगवान करे आपके ऊपर भी बनी रहे और आपकी भी लाइफ सुख और समृद्धि से भर जाए। मेरी भगवान से यही मनोकामना है। भगवान के लिए फूल जैसे बहुत हमारा प्रीशियस होते हैं चढ़ाने के लिए, वैसे फूल पेड़ पौधों सबकी महत्ता हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा है। आ, इनके पास आकर हमें एक सुकून सा मिलता है। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप अपने गार्डन में कौन से प्लांट्स ऐड कर सकते हैं गर्मियों के सीज़न के लिए, कलर्स लाने के लिए।
गार्डन कितना खूबसूरत हो जाता है। बारिश की बूंदें पेड़ों पर कितनी अच्छी लग रही हैं। बिल्कुल जैसे लग रहा है कि आ, पानी को उन्होंने अपने अंदर रोक लिया है, बूंदों को गिरने नहीं दे रहे हैं और बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है देखिए पानी की वजह से। तो जाड़ों की बारिश वैसे तो बहुत सारा नुकसान भी कर जाती है और बहुत सारी सुंदरता भी लाती है। जैसे अब यहाँ पर आप ये देख रहे हैं तो हमारे जो पंसुतिया के प्लांट्स हैं या एग्लोनिमा है या हमारे कोलियस हैं या फ्लावर्स हैं, इन पर पानी पड़ा है तो ये बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। बट ये थोड़ा हमारा नुकसान भी कर जाते हैं। जैसे कि हमारे कुछ पेड़ हैं जैसे अडेनियम वगैरह है, इनमें अगर ये बारिश का पानी पड़ता है तो इससे पेड़ सड़ने भी लगता है और क्योंकि ऑलरेडी मॉइस्चर इतना ज़्यादा होता है जाड़ों के सीज़न में एटमॉस्फेयर में कि एक्स्ट्रा पानी पड़ते ही वो लीव्स उसकी पीली पड़ के गिरने लगती हैं और आपका पेड़ जाने लगता है। जब भी आप देखें कि आपकी पीली पड़ रही हैं एडेनियम की पत्तियाँ, तो आप उसको और देखें कि मिट्टी अगर आपकी काफ़ी कुछ गीली है तो एक काम सबसे पहले करें कि उसको आप गमले से निकाल लें और जब धूप में एक दो दिन के लिए रख दें उसको उसको थोड़ा सा जो मॉइस्चर है उसका निकल जाएगा। उसके बाद फिर से आप उसकी सॉइल मिक्स प्रिपेयर करें और फिर से आप उसको रिप्लांट करें। और जब बाहर निकाल के आप रखें तो उसमें कोई भी फंगिसाइड आप उसमें ज़रूर लगा लें, चाहे वो साफ़ पाउडर हो या अगर साफ़ पाउडर आपको नहीं अवेलेबल है आपके घर में तो सबसे अच्छा जो हमारी चीज़ घर में अवेलेबल होती है वो है हल्दी। तो आप इसको हल्दी पाउडर उसकी जड़ों में और जहाँ भी आपको हल्का सा मॉइस्ट या गलन लग रही है वहाँ पर लगा के रख लें और उसको सूखने दें दो दिन, उसके बाद फिर आप उसको ट्रांसप्लांट करें।
और सकुलेंस या डेनियम भी एक तरह का सकुलेंट ही है तो सकुलेंस की मिट्टी किस तरह बनानी है आ, ये मैंने अपने वीडियो में बताया हुआ है ऑलरेडी। मैं आई बटन में लिंक दे दूँगी, उसमें आप देख सकते हैं कि सकुलेंस की किस तरह से सॉइल प्रिपेयर की जाती है। फिर हमारा आ जाता है एग्लोनिमा। ये देखिए शेड में रखा हुआ कितना बढ़िया ग्रो कर रहा है, बट इसमें भी अगर पानी पड़ जाता है तो ये भी जाने के इसके बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं, बहुत जल्दी ये प्लांट गल जाता है, तो इसको हमें बारिशों से बचा के रखना चाहिए। और फिर ये हमारे डहलिया आ गए, देखिए कितने बढ़िया फ्लावरिंग कर रहे हैं। फ्लावर का साइज़ आप लोग देख ही रहे हैं। तो जल्दी इस पर मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी कि आप किस तरह इन प्लांट्स की केयर कर सकते हैं और किस तरह आप इनको अगले साल के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। फिर ये रोज़ प्लांट है, ये देखिए हर साल ऐसे ही जुड़वा फूल देता है। लास्ट ईयर के मेरे वीडियोस में आप देखिएगा, जब मैंने गुलाब के इस प्रिपरेशन का आप वीडियो जो डाला था उसमें भी इसी तरह जुड़वा फूल खिले हुए थे। फिर ये बाहर का हमारा लुक है गार्डन का, जिसमें पेंजी है, कैलेंडुला है और गेंदे लगे हुए हैं। देखिए देखने में कितना सुंदर लग रहा है। फिर ये हमारा पिटूनिया है और उसके बाद बर्बीना है हमारा। हाँ, बर्बीना की भी कई सारी कलर्स हैं, कई सारी वैरायटीज़ हैं और कैलेंडुला भी बहुत प्यारा लग रहा है, हज़ारा वाला है कैलेंडुला भी ये हमारा। अब कि मुझे वो वाइट वाला नहीं मिला जो लास्ट ईयर मिला था, अब कभी मिलेगा तो मैं ज़रूर लेके आऊँगी। वो मुझे सबसे प्यारा लगता है क्योंकि उसमें ज़रूर फ्लावर्स छोटे-छोटे होते हैं बट बहुत ही सुंदर और बहुत ज़्यादा होते हैं। फिर ये हमारे सीढ़ियों पे रखे हुए कुछ गर्मियों के प्लांट्स हैं। आप देख रहे हैं कि जैसे ठंडी पड़ रही है उसकी वजह से आ, सारे प्लांट्स ने अपनी लीव्स ड्रॉप करना स्टार्ट कर दिया है और प्लांट जो है हमारे वो हाइबरनेशन में चले गए हैं। प्लांट्स ये कह लें, कह सकते हैं कि स्लीपिंग मोड में देखिए सारे गर्मियों के प्लांट ज़्यादातर जो भी हैं सबने अपनी लीव्स ड्रॉप कर दिए। ये हमारा रात रानी का प्लांट है, यही एक अकेला हरा भरा प्लांट हमारा है। और ये हमारा देसी वाला गुड़हल है जिसका मैं बॉन्साई बना रही हूँ। ये भी इसकी पत्तियाँ पीली पड़ने लगी हैं। फिर हमारा एक्जोरा है, सारे गर्मियों वाले प्लांट्स हैं। और ये लिली का प्लांट है। अब यहाँ पर आप ये देख रहे हैं कि जो केना लिली है देखिए वो भी बारिश के कारण गलने लगा है, उसके प्लांट्स ख़राब होने लगे हैं, बट अंदर कहीं जगह नहीं है जहाँ मैं इनको ट्रांसफ़र कर सकूँ, तो इसलिए मैंने इनको ट्रांसफ़र नहीं किया। ये प्लूमेरिया का प्लांट है और ये सब आप देख रहे हैं, ये हमारा बगनबेलिया है। बगनबेलिया भी इतनी बढ़िया फ्लावरिंग करता है, इसमें इतने छोटे-छोटे इतने बढ़िया फ्लावर्स निकल रहे हैं, बट क्या हो रहा है कि सर्दी बहुत है, ओस की बूंदें गिरती हैं तो ये ख़राब हो जाता है।
फिर ये हमारा कालनचोई है, ये फ्लावरिंग नहीं करता है बट ये इसकी लीव्स का कलर ही इतना प्यारा है। देखिए शेडेड कितना बढ़िया लग रहा है इसको, जितनी वैसे इसका ओरिजिनल कलर ग्रीन रहता है बट इसको जब धूप लगती है तो इसमें अपने आप colorful हो जाता है। फिर हमारा ये क्रिसमस ट्री, उसके बगल में हमारा मोर पंखी, आ, कितना बढ़िया लुक दे रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है हमारा गार्डन, आ, देखने में ही मज़ा आ जा रहा है। तो इस तरह का गार्डन आप भी बहुत आसानी से अपने घर में लगा सकते हैं। फिर जो मेरे छत पे गेंदे के फूल थे कुछ ला के मैंने यहाँ रख दिए हैं, तो क्योंकि बाहर से दिखते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। और अडेनियम वगैरह भी रखे हैं। फिर ये हमारा एग्लोनिमा है ग्रीन वाला, जो कि मैंने एक से कई बनाए थे। फिर ये हमारा स्नेक प्लांट है, ये ग्रीन वाला स्नेक प्लांट है जो कि छोटे ही रहता है बट बहुत घना हो जाता है। और ये वाला जो हमारा स्नेक प्लांट है वो येलो और ग्रीन है और ये हाइट में थोड़ा बड़ा जाता है इस। और ये है ओवरऑल लुक हमारे गार्डन का, जो कि नीचे ग्राउंड फ्लोर पे है। देखिए कितना सुंदर लुक आ रहा है। फ्लावर्स कोई बहुत ज़्यादा नहीं है बट लीव्स ही इतनी प्यारी प्यारी हैं कि उन्हीं से एक बहुत बढ़िया कलर ऐड हो रहा है हमारे गार्डन में। तो इसी तरह आप अपने गर्मियों के गार्डन के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि गर्मियों में जनरली क्या होता है, उतने सारे फ्लावर्स तो नहीं होते हैं जो कि आपके गार्डन में कलर ऐड करें। आ, बहुत कम फ्लावर्स होते हैं और उतना कलर नहीं आ सकता। लेकिन अगर आप अपने गार्डन में अभी से तैयारी करें गर्मियों के लिए, जैसे एग्लोनिमा हो गया आपका, वो बहुत से कलर्स, बहुत से शेड्स और बहुत सी वैरायटीज़ में अवेलेबल हैं, तो वो बहुत बढ़िया ऑप्शन है आपके लिए अपने गार्डन में कलर ऐड करने के लिए। फिर हमारा दूसरा हो गया कोलियस। कोलियस को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। कोलियस की तो बहुत वैरायटीज़ हैं, मतलब गिनती ही नहीं है उसकी कितनी वैरायटीज़ हैं। वो भी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में, डिफरेंट डिफरेंट शेड्स में, उनको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं कि वो भी आपके गार्डन में कलर ऐड करेंगे। ये देखिए मैंने एक डाली कोलियस की ऐसे ही गाड़ दी थी, टूट गई थी मुझसे, तो वो लग गई है। तो इस तरह कोलियस जो है प्रोपोगेट करने में भी बहुत आसान है, बहुत आसानी से इसकी जो डालियाँ हैं वो लग जाती हैं। ज़्यादा कुछ करने की, केयर करने की आपको ज़रूरत नहीं है इसमें। बस इसमें भी पानी का ख़ास ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें भी अगर ज़्यादा पानी हो जाएगा तो ये सड़ जाएगा। फिर नेक्स्ट हमारा ऑप्शन गर्मियों के लिए आ जाता है करोटन का। करोटन की भी बहुत सी वैरायटीज़ मार्केट में अवेलेबल हैं।
बहुत सारे कलर्स, बहुत सारे डिज़ाइन सब अवेलेबल हैं जो कि आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और करोटन भी बहुत आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है, बहुत आसानी से लग जाता है और इसकी डाली बहुत आसानी से ग्रो कर जाती है। तो ये भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं कलर ऐड करने के लिए गर्मियों में। फिर ये देखिए हमारा एग्लोनिमा है। आ, मैं हर बार आपको बता चुकी हूँ मैंने कि एक प्लांट लिया था मैंने इसका, इस समय दस बारह गमले हो गए। ये भी देखिए एग्लोनिमा का रेड वाली वैरायटी है, कितना बढ़िया और कितना सुंदर लुक आ रहा है और कितना बढ़िया कलर ऐड कर रहा है हमारे गार्डन में। आ, इस इन दोनों प्लांट्स को मेरे पास दो साल हो गए। फिर ये बगल में मेरे कुछ सकुलेंट्स हैं जो इस सीज़न में अच्छे चलते हैं, वो मैंने ट्रे में लगा रखे हैं सकुलेंट्स। मुझे सकुलेंट्स का बहुत शौक़ है, बट यहाँ उतने अच्छे से चलते नहीं हैं क्योंकि उनको यहाँ पर वो ठंडक, वो एटमॉस्फेयर नहीं मिल पाता है। सकुलेंट में ज़रूरी नहीं है कि आपको गर्म जगह के ही हों, सकुलेंट्स ठंडी जगह के भी होते हैं। फिर ये हो गया हमारा मनी प्लांट। ये हमारा अंदर का आंगन है, ये क्रोटन लगा हुआ है देखिए, और कितना बढ़िया लग रहा है ये सब, आ, कितना बढ़िया लुक आ रहा है अंदर का भी हमारे गार्डन का। तो बहुत ही हरा भरा और बहुत ही सुंदर आ रहा है। प्लस जो हमारा मनी प्लांट है उसकी पत्तियाँ तो इतनी बड़ी बड़ी हैं कि आ, हम क्या बताएं आपको, आप लोग देख ही रहे होंगे। मेरा हाथ भी उनके आगे छोटा पड़ जाता है। सब पूरा आ, मनी प्लांट ने एक दीवार बना रखी है। तो ये था हमारा आज का वीडियो हमारे गार्डन के ओवरव्यू के बारे में। आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आप कौन सा देखना चाहते हैं। और अगर आप एफबी पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें फॉलो करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा स्टार्स देकर हमें और प्रोत्साहित करिएगा। So keep watching and thank you for watching the video.